Hello friends, welcome to Nand Kishore classes. आज का लेक्चर बहुत ही इंटरेस्टिंग होगा क्योंकि आज हम special type of quadrilateral kite के बारे में बहुत डिटेल से पढ़ेंगे। Kite की हर तरह की प्रॉपर्टी आज के video में कवर करेंगे, इसलिए आप इस video को एंड तक देखिएगा, हर कंसेप्ट क्लियर होगा। सबसे पहले Kite दिखती कैसी है, हमें यह तो पता है कि quadrilateral की कितनी sides होती हैं, फोर sides होती हैं। तो यहां भी फोर साइडेड फिगर है, लेकिन उसमें स्पेशल क्या है? सबसे पहले तो ये डायग्राम देखिए जी, ये डायग्राम नजर आ रही है इस तरह से। वैसे तो पतंग उड़ाते हैं, पतंग ही है दिखने में, है ना, बस उसमें नीचे आपको ऐसे नजर आएगा, राइट, टेल होती है नीचे। तो ये ऊपर Kite ही है। हाँ, इस Kite में स्पेशल क्या है वो मैं आपको प्रॉपर्टीज बताने वाला हूं। सबसे पहले इसका नाम दे देते हैं हम, मान लीजिए यहां से शुरुआत करते हैं, ए बी सी और डी। सबसे पहली प्रॉपर्टी कि इसमें ये ऊपर वाली ए बी और ए डी है ना जो, ये दोनों आपस में इक्वल होती हैं, और ये बी सी और सी डी ये दो sides आपस में इक्वल होती हैं। मैं थोड़ा लिख देता हूं यहां पर। सबसे पहले तो sides कौन सी इक्वल होती हैं, ए बी और ए डी इक्वल, और दूसरा पेयर ये वाला बी सी और सी डी। यानी कि जैसे नॉर्मली पैरेललोग्राम वगैरह में पैरेललोग्राम है, रेक्टेंगल है, स्क्वायर है, रोम्बस है, सब में ऑपोजिट sides को इक्वल बोलते हैं ना। हालांकि स्क्वायर और रोम्बस में तो सारी इक्वल होती हैं, मेनली पैरेललोग्राम और रेक्टेंगल, लेकिन Kite में साथ साथ वाली होती हैं, एडजेसेंट बोल सकते हैं, लेकिन उसमें भी एक है ना रूल की सारी एडजेसेंट नहीं, एडजेसेंट तो मतलब होता है साथ साथ वाली। तो यहाँ सिर्फ ये दोनों साथ वाली और ये दोनों दिखने में नजर आ जाता है। दो छोटी sides हैं वो आपस में इक्वल हैं, ये दोनों बड़ी हैं आपस में इक्वल हैं। इनमें और क्या-क्या खासियत है, सबसे पहला पॉइंट और नोट कीजिए, इसमें आपको ना ये वाला एंगल बी और ये वाला एंगल डी इक्वल आएगा, ये एंगल बी और एंगल डी इक्वल होगा, जबकि ए और सी इक्वल होगा ऐसी कोई गारंटी नहीं है, नहीं होगा इनफैक्ट। ठीक है, अगर ए और सी भी इक्वल हो गया फिर तो वो पैरेललोग्राम बन जाएगी। तो ये बी और डी एंगल ये आपस में इक्वल होंगे, इसका प्रूफ भी कर सकते हैं। छोटा सा प्रूफ है, मैं बीच में ही करवा देता हूं, ठीक है, फिर आगे वाली प्रॉपर्टीज पे चलेंगे, क्योंकि पता होना चाहिए कि ये बी और डी इक्वल कैसे है। आप यहां पर देखिए एक बी डी डायगोनल ज्वाइन कर दीजिए, बी डी को ज्वाइन कर दिया। अब जब बी डी को ज्वाइन कर दिया तो मैं क्या करता हूं, ऊपर इसको वन लिख देता हूं, टू, थ्री और फोर, angles के नाम दे दिए मैंने वन, टू, थ्री और फोर।
नाम क्यों दिए हैं वो भी सुनिए, क्योंकि ना ये ऊपर वाली ट्रायंगल देखो ए बी डी, ये ट्रायंगल ए बी डी क्या है? आइसोसेलेस ट्रायंगल है। खास पॉइंट नोट कर लीजिए, कौन सी है? आइसोसेलेस ट्रायंगल है। अब आइसोसेलेस ट्रायंगल क्या होती है? जिसमें दो sides equal होते हैं। देखो ए बी और ए डी equal आ रहा है, और आइसोसेलेस ट्रायंगल में सिर्फ दो sides ही equal नहीं होती, बेस angles भी equal होते हैं। यानी कि ये एंगल वन और टू भी आपस में क्या equal है, because of isosceles triangle. जब मैं आइसोसेलेस ट्रायंगल बोल रहा हूं तो नीचे वाली डायग्राम को भूल जाइए, सिर्फ ऊपर वाली डायग्राम को ध्यान रखना है। तो मैं यहां लिख रहा हूं कि हाँ जी एंगल वन तो टू के equal है, राइट। अच्छा, अब ऊपर वाली डायग्राम को भूल जाइए, तो नीचे भी क्या है? नीचे भी तो आइसोसेलेस ट्रायंगल ही है, उसमें भी बी सी सी डी के equal है, तो इसका मतलब थ्री और फोर दोनों बेस angles आपस में equal है। ठीक है, ये दो जो मैंने angles equal लिखे हैं, it's because of isosceles triangle. इनका बेनिफिट क्या है, इनको ऐड कर दीजिए। ऐड करोगे तो क्या बनेगा, लेफ्ट साइड में एंगल वन प्लस एंगल थ्री हो जाएगा, राइट साइड में एंगल टू प्लस एंगल फोर हो जाएगा। अब आप देखो वन प्लस थ्री ऐड करते हैं तो क्या बनता है, वन और थ्री ऐड किया तो ये पूरा एंगल बी बनेगा ना, लेकिन मैं आप इसको बी नहीं लिख रहा हूं क्योंकि अब मैंने बीच में डायगोनल बना दिया है ना, तो बी के भी दो पार्ट्स हो गए हैं। एग्जैक्ट नाम लिखते हैं एंगल ए बी सी, पूरा नाम लिख के दिखाते हैं। Angle A B C is equal to A C A D C, इधर से ए डी सी है, वही चीज, एंगल बी की बात ही कर रहे हैं, एंगल डी की बात कर रहे हैं, लेकिन यहां मैंने लिखा था फुल एंगल क्योंकि तब बीच में डायगोनल नहीं बनाया था ना। अब तो बी में ऊपर वाला हिस्सा भी है, नीचे वाला भी है, तो मैंने इसलिए पूरा शो किया है यहाँ पर। देखा, सिंपल सा प्रूफ था। तो ये वाला एंगल बी और एंगल डी दोनों क्या होते हैं, equal होते हैं। I hope यहां तक समझ आ रहा होगा। तीसरा पॉइंट नोट करिए, थर्ड पॉइंट है, आप दूसरा डायगोनल एक और बना दीजिए एसीबी। ठीक है, ये एसीबी डायगोनल बना दिया। अब एसी डायगोनल जो बनाया, दोनों डायगोनल आपस में intersect कर रहे हैं, राइट। intersect मतलब एक दूसरे को क्रॉस कर रहे हैं, ये परपेंडिकुलरली intersect करते हैं। यहां पर सेंटर में कौन सा एंगल बनता है, 90 डिग्री। चारों ही 90 90 के होते हैं। तो मैं यहां पर यह लिख सकता हूं diagonals, diagonals AC and BD Perpendicularly, perpendicularly intersect each other. अभी मैंने बाइसेक्ट की बात नहीं की है कहीं, वो हमें आदत होती है बाइसेक्ट सुनने की। बाइसेक्ट का मतलब होता है टू equal पार्ट्स। वो हमारे पैरेललोग्राम वगैरह में तो चलता है, रेक्टेंगल में भी चलता है कि diagonals बाइसेक्ट ईच अदर। यहाँ ईच अदर नहीं होता, इसलिए मैंने यहाँ पर एक बार intersect ही लिखा कि हाँ वो सेंटर में 90 डिग्री पे intersect करते हैं, एक दूसरे को क्रॉस करते हैं, काटते हैं। अब ये जो बाइसेक्ट वाली बात है ना, ये देखना, इसमें एक लॉन्ग डायगोनल है एसी, एसी जो है ना लंबा डायगोनल है, बीडी की लेंथ कम है। मैं इस शेप को अगर आपको ऐसे दिखाऊं थोड़ा और ज़्यादा क्लैरिटी होती है कि ऊपर बिल्कुल ही छोटा रख दिया, नीचे थोड़ी बड़ी कर दो ऐसे, फिर वो क्लैरिटी ज़्यादा आएगी। ये देखिए ए बी सी डी, अब आप देखो बी डी डायगोनल स्मॉल नजर आ रहा है ना, ए सी डायगोनल बड़ा होगा, ऐसे ही एक डायगोनल बड़ा होगा। यहाँ लेंथ में थोड़ा सा फर्क है, यहाँ मैंने प्रॉपर आपको डिफरेंस दिखा दिया बना के। होता क्या है, जो लॉन्गर डायगोनल है ना, लॉन्गर डायगोनल एसी जैसे यहां पर है, bisects smaller diagonal, bisects smaller diagonal. अब इसका मतलब क्या है कि जो बड़ा डायगोनल एसी है ना, मान लो ये ओ पे intersect करती हैं, तो ये जो बड़ा डायगोनल एसी है ना, बीडी को टू equal पार्ट्स में बांटता है। बीडी छोटा डायगोनल है ना, उसके दो टुकड़े equal होते हैं, बड़े डायगोनल के नहीं होते। यानी कि यहां पर ओबी और ओडी equal होता है। ये पॉइंट नोट करने वाला है, ओबी किसके equal होता है, ओडी के equal होता है। I hope समझ आया होगा, राइट। इसके अलावा कई पॉइंट्स हैं, एक लास्ट रह गया फिफ्थ जो इंपॉर्टेंट है कि ये जो एसी डायगोनल है ना, एसी डायगोनल इस Kite के दो पार्ट्स कर रहा है, दो ट्रायंगल्स बन रही है ना। ट्रायंगल कौन सी, एक तो ट्रायंगल ए बी सी, मैं नाम भी लिख देता हूं ट्रायंगल ए बी सी, दूसरी तरफ ट्रायंगल ए डी सी। ये दोनों ट्रायंगल्स कॉन्ग्रुएंट हैं जी, यानी कि longer diagonal AC divides this diagram into two congruent triangles. जो दो ट्रायंगल्स बनती हैं दोनों कॉन्ग्रुएंट होती हैं। कैसे कॉन्ग्रुएंट होती हैं? बाय एस एस एस। वो कॉन्ग्रुएंसी का अगर किसी को कंसेप्ट में डाउट है तो आप एक कमेंट करके मैसेज कर देना, मैं आपको रिप्लाई में लिंक सेंड कर दूंगा, उसका सेपरेट video बनाया हमने। यहां देखिए ए बी और ए डी equal है, BC और CD equal हैं, और तीसरा ये जो AC diagonal है this is common between both the triangles. तो by S S S triangles are congruent. तो अब देखिए ये कुछ इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टीज हैं Kite की जो हर किसी को पता होनी चाहिए, और I hope कि ये सभी प्रॉपर्टीज आपको समझ आ गई होंगी। अगर आपको लगता है कि ये video स्टूडेंट्स के लिए हेल्पफुल है और हमने भी मन से बनाया है, तो आप इस video को लाइक और शेयर जरूर कीजिए। Thank you so much.